So guys welcome back to micro classes. हमारी मेरठ यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी की b.Ed 1st year की क्लासेस चल रही हैं। आज का हमारा सब्जेक्ट है pedagogy of physical science. आज का हमारा टॉपिक रहेगा shikshan vidhi, जिसे हम Teaching method बोलते हैं। तब shikshan vidhi ka kya arth होता है, shikshan vidhi kitne prakar की होती है, shikshan vidhi की क्या विशेषताएं होती है, ये शॉर्ट में आता है जनरली। या तो आपसे अर्थ पूछ लेंगे, प्रकार पूछ लेंगे, या फिर विशेषताएं पूछ लेंगे कि shikshan vidhi की विशेषताओं को बताइए। जनरली आता शॉर्ट में ही है। तो अब देखो shikshan vidhi होता क्या है। shikshan vidhi इसे हम Teaching method बोलते हैं। Teaching method का मतलब क्या हुआ, वह तरीका जिसके द्वारा कोई टीचर आपको कोई पाठ पढ़ाता है, उस मेथड को हम उस टीचर का Teaching method बोलते हैं। देखो Teaching method होता क्या है, कोई भी टीचर अपने पाठ को बच्चों के सामने जिस तरीके के माध्यम से रखता है, मतलब कोई भी टीचर अपने पाठ को जिस भी मेन तरीके के द्वारा बच्चों को पढ़ाता है, उस मेन तरीके को हम उस शिक्षक की shikshan vidhi कहते हैं। मान लेते हैं इस टीचर ने कोई एक अपना पाठ फिक्स कर लिया है कि मुझे इस पाठ को बच्चों को पढ़ाना है। अगर यह टीचर बोलकर अपना पूरा पाठ बच्चों को पढ़ाता है कि मैं तो बोलकर पढ़ाऊंगा, तो वो तरीका हो जाएगा इसका बोलने वाला, shikshan vidhi हो जाएगी इसकी व्याख्यान विधि। अगर ये शिक्षक सोचता है कि मैं तो सारा श्यामपट्ट पर लिखकर पढ़ाऊंगा, तो श्यामपट्ट विधि हो जाता है। अगर ये टीचर सोचता है कि मैं तो पाठ्य पुस्तक किताब का प्रयोग कर बच्चों को पूरा पाठ पढ़ाऊंगा, किताब में बच्चे देखते रहेंगे, मैं भी किताब वगैरह पढ़ता रहूंगा, तो वो हमारा हो जाता है पाठ्य पुस्तक विधि। इसके अलावा अगर यह टीचर सोचता है कि मैं छोटे-छोटे बच्चों का ग्रुप बनाऊंगा और उन ग्रुप को कुछ कार्य करने के लिए दूंगा, तो वो एक तरह से प्रोजेक्ट मेथड हो जाता है। तो कोई भी टीचर अपने पाठ को पढ़ाने के लिए जिस भी मेन तरीके का प्रयोग करता है, उस मेन तरीके को हम उस शिक्षक की shikshan vidhi कहते हैं। आसान सा पॉइंट है, आसान सी बात आप समझ पाए होंगे। अब इसके बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। शिक्षा का उद्देश्य छात्रों का सर्वांगीण विकास करना होता है। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए शिक्षक छात्रों को बहुत से प्रकरणों का ज्ञान कराता है। आसान सी बात है कि हमारा शिक्षक का क्या उद्देश्य है, बच्चों का संपूर्ण विकास करना है, सर्वांगीण विकास करना है। इसी उद्देश्य को हमारे टीचर प्राप्त करना चाहते हैं। अब इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए टीचर क्या करते हैं, बच्चों को बहुत से विषयों का ज्ञान प्रदान करते हैं, बहुत से प्रकरण, बहुत से टॉपिक का ज्ञान प्रदान करते हैं बच्चों को। इन टॉपिक्स को, इन प्रकरणों को पढ़ाने के लिए शिक्षक जिन भी तरीकों को अपनाता है उन तरीकों को ही shikshan vidhi कहते हैं। अतः shikshan vidhi ऐसी प्रविधियों व युक्तियों का समूह होता है जिसके द्वारा एक शिक्षक अपने पाठ को प्रभावशाली तरीके से छात्रों के समक्ष प्रस्तुत करता है। समक्ष प्रस्तुत करने का मतलब होता है उस पाठ को बच्चों के सामने रखता है, मतलब पढ़ाता है। हम पढ़ाने को ही ऐसे बोल देते हैं कि बच्चों के समक्ष हम ये चीज़ प्रस्तुत कर रहे हैं, मतलब हम बच्चों को ये चीज़ पढ़ा रहे हैं।
तो शिक्षण विधि क्या है? ऐसी प्रविधियों, युक्तियों का समूह होता है जिसके द्वारा एक टीचर प्रभावशाली तरीके से अपने पाठ को बच्चों के सामने रखता है या बच्चों को कोई पाठ पढ़ाता है। इससे एक शिक्षक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान छात्रों के अधिगम को सक्रिय रखता है तथा अपने उद्देश्यों को प्राप्त करता है। तो शिक्षण विधि के द्वारा टीचर क्या करता है? बच्चों को एक्टिव रखता है और अपने जो शिक्षा के उद्देश्य हैं उन्हें प्राप्त करता है। यहाँ पर उदाहरण लिखे हुए हैं, इन उदाहरणों को पढ़कर आप आसानी से समझ सकते हैं कि शिक्षण विधि हमारा होता क्या है। अगर आप गद्य को पढ़ा रहे हैं तो गद्य को आप बोलकर पढ़ाते हैं, तब वह क्या हो जाता है, हमारी व्याख्यान विधि हो जाती है। लेकिन आप संज्ञा को बोलकर नहीं पढ़ा सकते, संज्ञा पढ़ाने के लिए आप डायरेक्ट लेक्चर नहीं ले सकते बच्चों का। संज्ञा को पढ़ाने के लिए आप क्या करेंगे, बच्चों से बहुत सारे प्रश्न करेंगे। एक टीचर फिक्स कर लेता है कि मेरा टॉपिक है संज्ञा, संज्ञा को पढ़ाने के लिए मैं बच्चों से काफी सारे क्वेश्चन करूंगा, क्वेश्चन क्वेश्चन पूछते पूछते उनका उत्तर देते देते ही संज्ञा पढ़ा दूंगा बच्चों से। तो ये क्या होता है, हमारा प्रश्नोत्तर विधि हो जाती है। गणित अगर आपको पढ़ाना है, गणित को आप पढ़ा रहे हैं तो नियमों का प्रयोग करके पढ़ा रहे हैं। गणित के नियम आप, आप बच्चों को बताते हैं और उसके बाद उन नियमों पर उदाहरण वगैरह बनाकर सिखाते हैं, तो हमारी निगमन विधि हो जाती है। कुछ क्रियाओं द्वारा बच्चों को आपको अमोनिया बनाना सिखाना है तो आप क्रियाओं के द्वारा सिखाना चाहते हैं तो क्या हो जाती है, आपकी प्रयोगशाला विधि हो जाती है। प्रयोगशाला में बच्चे जाएंगे, कुछ क्रियाएं करेंगे और अमोनिया बनाना सीखेंगे कि नाइट्रोजन का यूज कर अमोनिया कैसे बनाई जाती है। तभी हमारा हो जाता है शिक्षण विधि। वह मेन तरीका जिसके द्वारा एक टीचर बच्चों को कोई भी पाठ पढ़ाता है, उस मेन तरीके को उस टीचर की हम शिक्षण विधि कहते हैं। अतः शिक्षक द्वारा कक्षा में प्रयोग किया गया ऐसा उपागम जिसके द्वारा वह किसी प्रकरण को छात्रों के समक्ष रखता है, अर्थात प्रकरण का ज्ञान छात्रों को प्रदान कराता है, शिक्षण विधि कहलाता है। तो ये हमारा शिक्षण विधि का अर्थ हो जाता है। अब इसकी परिभाषा देख लेते हैं। वेस्ले के अनुसार शिक्षण विधि शिक्षक द्वारा संचालित वह क्रिया है जिसमें छात्रों को ज्ञान की प्राप्ति होती है। तो एक ऐसी क्रिया है शिक्षण विधि, अगर शिक्षक उसे संचालित करता है तो छात्र ज्ञान प्राप्त करते हैं। आसान सा पॉइंट है। टेरी टेली रैंड ने क्या कहा है, विधि शिक्षक का भी शिक्षक होती है। जो हमारी शिक्षण विधि है वो शिक्षक का भी शिक्षक होती है। तो ये दो स्टेटमेंट है, ये ऊपर वाला स्टेटमेंट अच्छा है, ये तो आपको जरूरी लिख कर आना होगा पेपर में। अब शिक्षण विधि के बारे में थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं हम, इससे आपको स्पष्ट हो जाएगा कि शिक्षण विधि किस किस चीज से प्रभावित होती है, कैसे कैसे शिक्षक शिक्षण विधि का चयन करता है। शिक्षण विधियों का चयन पाठ व बच्चों की प्रकृति पर निर्भर करता है। देखो हमारा पाठ कैसा है और हमारे बच्चे कैसे हैं, उन दोनों पर हमारी शिक्षण विधि निर्भर करती है। मान लेते हैं आपको नाउन पढ़ाना है, आप नाउन आप प्रयोगशाला विधि का प्रयोग कर तो पढ़ा नहीं सकते। इसके अलावा आपको मैथ पढ़ाना है, मैथ आप लेक्चर मेथड का यूज करके तो नहीं पढ़ा सकते। तो जो आपका टॉपिक, टॉपिक कैसा है, टॉपिक के आधार पर आप Teaching method अपना सेलेक्ट करते हैं। और आपके बच्चे कैसे हैं, अगर छोटे बच्चे हैं तो आप क्रिया विधि एक्टिविटी बेस्ड मेथड का यूज करेंगे, प्ले मेथड है।
वगैरह वगैरह का। इसके अलावा अगर आपके बड़े बच्चे हैं तो आप लेक्चर मेथड का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके बच्चे मंदबुद्धि हैं तो आप क्रिया विधि वगैरह का ज़्यादा प्रयोग करेंगे, ऐसी विधियों का प्रयोग करेंगे जिसमें बच्चे सक्रिय रहें। लेकिन अगर आपके बच्चे इंटेलिजेंट हैं तो आप क्या करेंगे, लेक्चर लेकर भी उन्हें पढ़ा सकते हैं। तो आपके बच्चे कैसे हैं और आपका टॉपिक कैसा है, पाठ कैसा है, उन दोनों के आधार पर एक टीचर अपनी शिक्षण विधि का चयन करता है। टॉपिक के बदल जाने पर और पाठ के बदल जाने पर या फिर हमारे बच्चों के बदल जाने पर हमारी Teaching method भी बदल जाती है। ये वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में आता है, इस वजह से इसको मैं इतना स्पष्ट कर रहा हूँ आपको वेरी शॉर्ट में कि शिक्षण विधि को कौन-कौन से दो कारक प्रभावित करते हैं। तो हमारे बच्चे और हमारा पाठ में दोनों शिक्षण विधि को प्रभावित करते हैं। और सी टेट, जो हमारा सी टेट होता है, टेट एग्जाम होते हैं, उनमें तो ये काफ़ी ज़्यादा आता है क्वेश्चन, तो इंपॉर्टेंट है ये लाइनें। तो हमारी जो Teaching method है वो पाठ और बच्चों की प्रकृति पर निर्भर करती है, इसीलिए किसी कक्षा में प्रयोग की जाने वाली विधियां अलग-अलग पाठ व अलग-अलग बच्चों के लिए अलग-अलग हो सकती हैं। एक टीचर एक पाठ को इंटेलिजेंट बच्चों को लेक्चर लेकर पढ़ा सकता है, लेकिन जो मंदबुद्धि बच्चे हैं, जो कोई सामान्य बच्चा है वो समझ नहीं पाया है, तो उसी पाठ को इस टीचर को दूसरी विधि के द्वारा पढ़ाना पड़ेगा। जैसे प्रतिभाशाली छात्रों को कोई भी पाठ व्याख्यान विधि के द्वारा पढ़ाया जा सकता है, पिछड़े बालकों को वही पाठ क्रिया विधि के माध्यम से पढ़ाना पड़ेगा, मतलब ऐसी विधि के माध्यम से जो क्रिया बेस्ड हो। ठीक इसी प्रकार छोटे बालकों के लिए अधिकांश खेल विधि का प्रयोग किया जाता है, व्याख्यान विधि का नहीं, क्योंकि छोटे बालक व्याख्यान विधि के द्वारा नहीं सीखते। इसके अलावा निबंध पढ़ाने के लिए हम व्याख्यान विधि का सहारा ले सकते हैं, लेकिन गणित पढ़ाने के लिए व्याख्यान विधि का हम सहारा नहीं ले सकते, हमें निगमनात्मक या फिर आगमन विधि का सहारा लेना पड़ेगा। आगमन या फिर निगमन विधि का हमें सहारा लेना पड़ता है गणित पढ़ाने के लिए। तो हमारे बच्चे कैसे हैं और हमारे टॉपिक कैसा है, उसके आधार पर एक टीचर शिक्षण विधि का चयन करता है। इस प्रकार कहा जा सकता है कि शिक्षण प्रक्रिया के दौरान एक शिक्षक सबसे पहले किसी पाठ का चयन करता है, उसके बाद वह अपने पाठ की, उसके बाद वह अपने छात्रों की रुचि स्तर आदि को मापता है, जिससे उसे छात्रों के विषय में जानकारी मिल जाती है कि छात्रों के पास कितनी ज्ञान है, पिछला ज्ञान, पूर्व ज्ञान बच्चों का कितना है, उनकी रुचि वगैरह क्या है। उसके आधार पर वह किसी एक तरीके का चयन करता है किस तरीके के माध्यम से मुझे इस पाठ को पढ़ाना है, उस तरीके को ही हम शिक्षण विधि कहते हैं। अब इसके प्रकारों की बात कर लेते हैं कि शिक्षण विधि कितने प्रकार की होती है। ये आपका इंटरव्यूअर जो एग्जाम लेने के लिए आता है, एग्जामिनर वाइवा के लिए प्रैक्टिकल में, वो आपसे पूछ लेता है कि शिक्षण विधि कितने प्रकार की होती है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आसान ही है, इंपॉर्टेंट है। शिक्षण विधि देखो दो प्रकार की होती हैं, परंपरागत विधियां और आधुनिक विधियां। परंपरागत विधियां तो वे होती है जो प्राचीन टाइम से चली आ रही है, हमारे वैदिक काल से मुस्लिम काल आया, जैनिज्म आया, बुद्धिस्ट पीरियड आया। इसके अलावा जो अगर पाश्चात्य संस्कृति को भी हम देखें तो वो जो पहले टाइम से चली आ रही है शिक्षण विधियाँ, उन्हें हम परंपरागत विधियाँ बोलते हैं। ये विधियाँ ट्रेडिशनल मेथड कहलाती है इंग्लिश में। ये शिक्षक केंद्रित होती हैं, मतलब टीचर अपने अनुसार क्लास को कंट्रोल करता है। अगर कोई मंदबुद्धि बच्चा है उसके लिए अलग से क्लासेस वगैरह नहीं ली जाएंगी, अलग से शिक्षण विधि का प्रयोग नहीं किया जाएगा। टीचर अपने अनुसार क्लास लेगा, बच्चे को ही सीखना पड़ता है। ये प्राचीन समय से चली आ रही है और शिक्षक केंद्रित होती हैं, जैसे हमारी व्याख्यान विधि और पाठ्यपुस्तक विधि। व्याख्यान विधि और पाठ्यपुस्तक विधि, इन दोनों में क्या होता है, इसमें तो टीचर लेक्चर लेता है, खड़ा होकर टीचर लेक्चर लेता है और बच्चे उसे सुनते हैं, तो सुनकर बच्चे ज्ञान प्राप्त करते हैं। इसमें तो पाठ्यपुस्तक विधि में क्या होता है, टीचर टेक्स्ट बुक का यूज करता है, टेक्स्ट बुक में जो नियम दिए हुए हैं उन नियमों का एक्सप्लेन करता है, जो उदाहरण दिए हुए हैं उन उदाहरणों का एक्सप्लेन करता है, और जो एक्सरसाइज दी हुई है वे एक्सरसाइज बच्चे करते हैं। तो ये आपकी ग्रामर, ग्रामर की उसमें ग्रामर में और मैथ में ये विधि प्रयोग की जा सकती है हमारी पाठ्यपुस्तक विधि। ये प्राचीन विधियाँ होती हैं, परंपरागत विधियाँ इन्हें हम बोलते हैं, ट्रेडिशनल मेथड बोलते हैं, क्योंकि शिक्षक केंद्रित होती हैं। अलग-अलग बच्चे के हिसाब से अलग-अलग हम इनमें कुछ चेंज नहीं कर सकते। दूसरी हमारी विधियाँ होती हैं आधुनिक विधियाँ, मॉडर्न मेथड जिसे हम बोलते हैं। ये विधियाँ नवीन होती हैं, इनकी खोज मनोविज्ञान के क्षेत्र में हुई खोजों के बाद हुआ है। तो मनोविज्ञान अब हमारे पास आया है, मनोविज्ञान हमें बताता है कि बच्चों की प्रकृति ऐसे ऐसे होती है, बच्चे करके सीखते हैं, बच्चों की अपनी एक रुचि होती है, तो बच्चों की रुचि के आधार पर उन्हें पढ़ाया जाना चाहिए, वगैरह वगैरह बातें हमें पता चली हैं। किसके कारण? साइकोलॉजी के कारण, मनोविज्ञान के कारण। तो मनोविज्ञान के इन सिद्धांतों के आधार पर हमने जिन नवीन विधियों की खोज की है उन विधियों को हम आधुनिक विधियां बोलते हैं, मॉडर्न मेथड बोलते हैं। जैसे निरीक्षण विधि, वाद विवाद विधि, योजना विधि, सर्वेक्षण विधि, प्रश्नोत्तर विधि, स्रोत विधि आदि। तो ये जो कुछ विधियां होती हैं ये होती हैं हमारी आधुनिक विधियां, हमें परंपरागत विधियां थी। तो इनको थोड़ा सा याद रखना, उदाहरण भी आपसे पूछ लिए जा सकते हैं पेपर में, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में, किन्हीं दो आधुनिक विधियों के नाम लिखिए। अब शिक्षण विधियों की जो विशेषताएं होती हैं, प्रकृति होती है, उनकी बात कर लेते हैं। शॉर्ट में आ जाता है, shikshan vidhi ki paribhasha होती है, टिप्पणी लिखिए इस तरह से, शॉर्ट में आ जाता है क्वेश्चन आपसे। अब इसको देखते हैं। सबसे पहले तो होती है कि शिक्षण विधियों को शिक्षक नियंत्रित करता है, सही बात है, शिक्षक शिक्षण विधियों को नियंत्रित करता है। नेक्स्ट है हमारा, शिक्षण विधियां जो होती है शिक्षण प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाती है। शिक्षण विधियां शिक्षा के लक्ष्य व उद्देश्यों की पूर्ति में सहायक होती हैं। शिक्षण विधियां पाठ को छात्रों के समक्ष प्रभावपूर्ण तरीके से प्रस्तुत करते हैं। तो शिक्षण विधियों में हम यही तो करते हैं, अपने पाठ को छात्रों के समक्ष प्रस्तुत करते हैं। शिक्षण विधियां शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को मनोरंजक बनाती हैं। जो अच्छी शिक्षण विधि अगर हम यूज करेंगे, जो हमारी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है वो इंटरेस्टिंग हो जाएगी, मनोरंजक हो जाएगी। शिक्षण विधियां पाठ व बच्चों की प्रकृति पर निर्भर करती हैं। तो ये बात मैं आपको अच्छे से बता चुका हूँ। एक पाठ को अलग-अलग बच्चों को अलग-अलग विधियों के माध्यम से पढ़ाया जा सकता है। अब किसी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की प्रभावशीलता को बढ़ाने के लिए प्रविधियों का प्रयोग किया जाता है। तो किसी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया, हम ये भी कह सकते हैं कि शिक्षण विधि शिक्षण विधि की प्रभावशीलता को बढ़ाने के लिए हम प्रविधियों का प्रयोग करते हैं। प्रविधियों के बारे में हम आगे पढ़ लेंगे। इनके माध्यम से ही छात्रों को किसी भी प्रकरण की जानकारी होती है। किसी शिक्षण प्रक्रिया की सफलता व असफलता शिक्षण विधि के चयन पर निर्भर करती है। तो ये हमारा होता है शिक्षण विधि। शिक्षण विधि की क्या विशेषताएं होती है, शिक्षण विधि का क्या अर्थ होता है, उसकी क्या प्रकृति होती है, शिक्षण विधि की क्या परिभाषा होती है, तो वगैरह वगैरह। यह सब हम आसानी से इस वीडियो में कवर कर चुके हैं। शॉर्ट क्वेश्चन में आपके पेपर में आता है ये, b.Ed एग्जाम की अगर बात की जाए तो शॉर्ट में आएगा, जो कि आपका तो चार नंबर का होता है। b.Ed 1st year में जो शॉर्ट क्वेश्चन होता है वो चार नंबर का होता है, सेकेंड ईयर में दो नंबर का होता है। आई होप शिक्षण विधि क्या होता है उसे आप आसानी से समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसे अपने b.Ed ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। b.Ed की सभी सब्जेक्ट की डेली रेगुलर क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.